Very good evening to all of you students. कैसे आप सभी लोग? मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज की जो क्लास है एक्चुअली एक डाउट सीज़न है और इस डाउट सीज़न में हम लोग क्लियर करेंगे Case Study बेस्ड डाउट्स को और साथ ही साथ MCQ बेस्ड डाउट्स को। तो स्टूडेंट्स लगातार वीडियोस को वॉच कर रहे हैं और वो कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट भी भेजते जा रहे हैं। इसमें सबसे पहला डाउट जो हम लोग लेना पसंद करेंगे वो अमित गुप्ता का डाउट है और ये मुझसे कमेंट सेक्शन में भी लगातार पूछ रहे थे, मैं इन्हें एक्सप्लेन कर रहा था, शायद इनको समझ नहीं आ रहा था, तो फिर सोचा कि क्यों ना पूरा क्वेश्चन ही पिक कर लिया जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं Case Study 2 में जो फिफ्थ पार्ट है उसमें इनको दिक्कत आ रही है, तो इसी पार्ट को हम डिस्कस करेंगे। मतलब एग्जैक्टली ये पार्ट नहीं, इसके सारे केसेस मैंने पिक कर लिए हैं। There are the 5 cases, तो वन बाई वन शुरू करते हैं, लेकिन फिफ्थ पार्ट को मैं थोड़ा सा अच्छे से क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो ये हमारे पास probability का एक क्वेश्चन है जो कि एक्चुअली बेस का प्रॉब्लम है। टॉपिक भी मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया है कि ये कहाँ से पिक किया जा रहा है। क्वेश्चन को रीड करते हैं। Of people having Covid 90% of the test detect the disease but 10% goes under detected. देखो क्वेश्चन में क्या है कि शुरुआत टेस्ट से की जा रही है। किससे की जा रही है? टेस्ट से की जा रही है। मैंने लास्ट वीडियो में बताया हुआ था और आज फिर मैं बता रहा हूँ। क्वेश्चन का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो एक्चुअली 20 से है, यहाँ से है। From a large population of which only 0.1% have Covid, यहाँ से है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक सबसे पहले ट्री डायग्राम मेंटेन कर लेते हैं और मैंने आपको जो probability सिखाई है वो ट्री डायग्राम से ही बताई है और मैंने कहा भी था कि ट्री डायग्राम आपके लिए एक बून होगा। तो यहाँ पर दो तरीके के केसेस अपने पास जनरेट होंगे। एक वो जिसमें 0.1% हैविंग कोविड, मतलब 0.1% पॉपुलेशन को कोविड है। अब आप इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि जब परसेंटेज हटता है तो 100 आता है। शायद जो डाउट क्रिएट हो रहा था वो इसी पॉइंट को लेकर के था। अपॉन में 10,000 वो डिस्कस कर रहे थे कहाँ से आ रहा है। अब आपको दिया गया 0.1% पॉपुलेशन को कोविड है। अब ध्यान से समझेंगे, अगर 0.1 पॉपुलेशन परसेंट पॉपुलेशन को कोविड है तो कितने परसेंट पॉपुलेशन को कोविड नहीं है? 0.99.9% पॉपुलेशन को कोविड नहीं है, यानी ये कोविड पॉजिटिव और ये कोविड नेगेटिव। ध्यान से समझना, हमें probability चाहिए। probability आप जानते हैं उसकी रेंज होती है 0 टू 1, यानी 0 से 1 के बीच में लाई करेगी। तो हमने क्या किया, यहाँ से परसेंटेज को हटाया और जब परसेंटेज को मैंने रिमूव किया तो अपॉन में 100 आ गया। सेम वर्किंग यहाँ से भी होगा, 99.9 अपॉन 100। तो ये वो केस हमने पिक किया जिसमें कि इनको ये कोविड पॉजिटिव है और ये वो केस हमने पिक किया जिसमें कि ये कोविड नेगेटिव है। कोविड नेगेटिव को हम रिप्रेजेंट कर देते हैं एन से। फिर आगे बढ़ते हैं और अब इस पॉइंट को थोड़ा सा समझने का प्रयास करना।
कहा जा रहा है ऑफ पीपल हैविंग कोविड, जिनको कोविड है, मतलब 0.1% पॉपुलेशन को कोविड है, 90% of the test detect that, uh, the disease, मतलब 90% केसेस में ये पता चल जाता है कि व्यक्ति असल में पॉजिटिव है, मतलब टेस्ट पॉजिटिव है। और टेस्ट पॉजिटिव है ये कितने परसेंट केसेस में पता चल रहा है, 90% केसेस में पता चल रहा है। परसेंटेज फिर हटाया तो हमको अपॉन में 100 देखने को मिल जाता है। आप जानते हैं कि परसेंटेज को probability और probability को परसेंटेज में हम इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। परसेंटेज से probability आना हो तो वन अपॉन हंड्रेड से मल्टीप्लाई, probability से परसेंटेज जाना हो तो 100 से मल्टीप्लाई। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। अब इसी में देखो 99% of the test is just Covid negative. 99% cases में क्या हो रहा है, हम ये जज कर पा रहे हैं कि व्यक्ति कोविड निगेटिव है, but 1% are diagnosed as shown Covid positive. अब मैंने, अ, जब भी ये आपको पढ़ाया होगा बेस के थ्रू, तो मैंने ये चीज़ आपको बताई होगी। ट्री डायग्राम जब भी मैंने बेस पढ़ाया होगा ट्री डायग्राम के थ्रू, तो मैंने बताया होगा कि जो लास्ट वाली ब्रांच होती है वो ऑलमोस्ट 95% केसेस में, 98% केसेस में ये दोनों नंबर सेम होते हैं। मतलब ये भी कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। यहाँ से देखो 99% of the test is just Covid negative, but 1%, uh, goes 1% as diagnosis as on Covid positive. मतलब जिसको जो निगेटिव है, जिसको कोविड नहीं है, टेस्ट बता रहा है कि उसको कोविड है, इसका मतलब टेस्ट पॉजिटिव कितने केसेस में बता रहा है, 1% केसेस में। इसको देखो, इसको अब ये हमारे पास क्या ट्री डायग्राम बन करके तैयार हो गया है। और अब हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे इजीली। ट्री डायग्राम में याद रखना कि ये सर्कल्स ठीक एक सीध में ही होते हैं, कहीं आगे पीछे नहीं भागेंगे। बोले what is the probability of the person to be tested as Covid positive given that, uh, he is actually having positive, यानी probability वो किस चीज की जनरेट करवा रहा है, ध्यान से समझना। गिवन दैट जो बात गिवन होती है वो कहाँ जाती है, वो जाती है डिनोमिनेटर में। यानी व्यक्ति को एक्चुअल में कोविड है, कोविड होने के बाद उसके टेस्ट के पॉजिटिव होने की probability हमसे पूछ रहा है, यानी टी प्लस अपॉन सी। तो जो अपने पास केस आ रहा है वो क्या आ रहा है, 90 अपॉन 100, माने कितना हमको मिल जाता है, 0.9। ये केस समझ आ गया होगा, हालाँकि इसमें आपको डाउट भी नहीं था। केस नंबर 2 देख लेते हैं। पूछ रहा है actually not having Covid, not having Covid का मतलब हो गया एन, जबकि person to be tested as Covid positive N और टी प्लस। अब मुझे लगता है ये केस भी आप इजीली समझ पा रहे हैं। ये मैंने डायग्राम यहाँ पर मेंटेन कर दिया है। एन और टी प्लस का केस ये है, यहाँ पर कितना नंबर दिख रहा है, वन अपॉन हंड्रेड, और जैसे ही हमने यहाँ रखा वन अपॉन हंड्रेड, हमें देखने को मिलता है zero point zero one. Then which option is correct, option A is correct. फिर हम लोग देखते हैं, यहाँ पर मैंने टिक नहीं किया हुआ है, option D is correct. Which option is correct, option D is correct. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। What is the probability that person is actually not having Covid. कह रहे probability क्या होगी कि व्यक्ति को असल में कोविड नहीं है। कितने परसेंट पॉपुलेशन को कोविड नहीं था, ये देखो कुल मिलाकर के वो ये डिस्कस करवा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ 99, इसका मीनिंग क्या हुआ 99 पी एन जिनको कोविड नहीं है, ये आ जाएगा 99.9 अपॉन 100। सिंप्लीफाई किया 999। Then which option is correct? Option B is correct. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। What is the probability that the person is actually having COVID given that he is tested as COVID positive? फिर ध्यान देना भी इसी जगह से, वो बोल रहा है पॉजिटिव यानी टेस्ट बता रहा है कि व्यक्ति को क्या है, कोविड है। इस बात की probability निकालनी है कि एक्चुअल में उसको कोविड है। ट्री डायग्राम को मैं एक बार फिर से यहीं पर मेंटेन कर देता हूँ, बार बार ये पेज पलटना पड़ रहा है। टी प्लस, यहाँ पर भी टी प्लस, ये सी, ये एन, ये शायद आता zero point one upon hundred और ये आया था ninety nine point nine upon hundred, ये आया था, ये तो आया था वन अपॉन हंड्रेड, ये नहीं याद आ रहा है, देख लेते हैं हम लोगों ने बनाया हुआ है नाइन्टी अपॉन हंड्रेड। क्या आ जाता है नाइन्टी अपॉन हंड्रेड, क्या आ जाता है नाइन्टी अपॉन हंड्रेड। ठीक है, देखो बेस को पहचानने का तरीका क्या होता है कि हमको रिवर्स जाना पड़ेगा। आ, रिवर्स का मतलब ये हुआ कि वो बोल रहा है कि टेस्ट पॉजिटिव है। देखो टेस्ट पॉजिटिव यहाँ पर बोला, टेस्ट पॉजिटिव होने के बाद व्यक्ति, व्यक्ति को एक्चुअल में कोविड पॉजिटिव होने की probability, इसका मतलब हमने क्या किया, हम रिवर्स गए और जब पीछे गए तो जो ब्रांच पीछे जा रही होगी वो चली जाती है कहाँ पर, न्यूमरेटर पर, zero point one upon hundred into ninety upon hundred whole upon, फिर आपको देखने को मिलता है यही ब्रांच कॉपी कर देंगे जो न्यूमरेटर पर है into ninety upon hundred plus, फिर जो सेकंड ब्रांच बच रही है वो ninety nine point nine upon hundred into one upon hundred. अब आप क्या करेंगे, इसको करेंगे सिंप्लीफाई और इसके सिंप्लीफिकेशन से आपको इसमें देखने को मिलेगा ऑप्शन सी। ये भी आपको इस पार्ट में भी दिक्कत नहीं थी, ये भी मैंने एक्सप्लेन प्रॉपर कर दिया था। इसका लास्ट पार्ट जो कि असल में अमित गुप्ता जी का डाउट है, तो इसी पार्ट को अब हम लोग थोड़ा सा इजीली डिस्कस करते हैं। बोले what is the probability that the person selected will be diagnosis as the Covid positive. अब अगर हम वापस से डायग्राम को देखें तो वो ब्रांच कहाँ पर आकर के रुक रही है, लास्ट में आकर के रुक रही है। जब कोई भी ब्रांच लास्ट में आ, आ जाएगी, यानी ट्री डायग्राम में जब बिल्कुल लास्ट वाला पार्ट डिस्कस होने लगेगा, इसका मतलब होगा वो टोटल probability को डिस्कस कर रहा है। किसको डिस्कस कर रहा है, टोटल probability.
क्वेश्चन में कहा गया person selected will be diagnosed as the Covid positive. कह रहा है जिस पर्सन को सेलेक्ट किया गया है वो असल में कोविड पॉजिटिव है। क्वेश्चन में इस बात से क्वेश्चन को रीड करने से हमको ये नहीं पता चल रहा है कि वो कोविड पॉजिटिव है या कोविड निगेटिव है, बस ये बात पता चल रही है कि व्यक्ति असल में टेस्ट बताए कि वो पॉजिटिव है। तो चलिए समझने का प्रयास करते हैं। जो रिक्वायर्ड probability होगी वो रिक्वायर्ड probability क्या बनेगी, P N P plus P C P T plus by C. अब क्या करना है, सारी वैल्यूज को पुट कर देना है। पी एन की वैल्यू हम लोगों ने जनरेट कर रखी है, कितनी आ रही है, 99.9 अपॉन हंड्रेड इंटू, यहाँ से हमको देखने को मिलता है T plus upon N then one upon hundred plus, फिर यहाँ से हमें क्या देखने को मिलता है, P C zero point one upon hundred into T plus by C हमको क्या देखने को मिलता है, टी प्लस बाई सी देखने को मिलता है नाइन्टी अपॉन हंड्रेड। अब आपको क्या करना है, इसको कैलकुलेट कर लेना है। मुझे लगता है कि अगर डिनोमिनेटर वाले हंड्रेड इंटू हंड्रेड का मल्टीप्लाई कराते हैं तो हमको देखने को मिलता है टेन थाउजेंड, जो कि मैं बार बार अमित को समझाने की कोशिश कर रहा था और अमित मुझे लगातार बोल रहे थे कि सर समझ नहीं आ रहा है ये टेन थाउजेंड आ कहाँ से रहा है। फिलहाल कोई बात नहीं, अगर आपको कहीं पर भी कोई डाउट होता है तो आप मुझसे ईजिली डिस्कस कर सकते हैं। और मेरी कोशिश रहेगी कि मुझे चाहे भले ही कितने भी नए वीडियोस क्यों ना बनाने पड़ें, मैं आपके डाउट्स को क्लियर करता रहूं। ये देखिए हमें देखने को मिल रहा है one zero eight point nine upon ten thousand. अब भैया क्या करना है, डिवाइड करा देना है, और जैसे ही आप डिवाइड कराते हैं तो तीन जीरो से तीन जीरो ये रिमूव होंगे, एक जीरो आगे बढ़ जाता है, then option B is correct. तो अमित गुप्ता जी, मैं कोशिश करता हूँ और उम्मीद भी करता हूँ कि आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अब हम लोग कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। इसमें जो शिप्रा साहू हैं ये थोड़ा सा सिंसियर स्टूडेंट लगती हैं और ये बहुत ईजिली चीज़ों को कैच कर लेती हैं। आ, कई बार आ, कुछ सोल्यूशन में मैं खुद से ही एरर करता हूँ ताकि मुझे पता चल पाए कि कितने ही लोग एक्चुअल में उसको प्रॉपर देख पा रहे हैं और कितना कंसेप्ट आप इजीली कैच कर पा रहे हैं, क्योंकि जो मेरा वे ऑफ टीचिंग है और जो मेरे मेथड्स हैं वो थोड़े से अलग हैं। बुक्स में वो चीज़ें डिस्क्रिप्शन में नहीं है, इसलिए मेरी कोशिश होती है कि मैं इन क्वेश्चंस के थ्रू ये वेरीफाई कर पाऊँ कि असल में आप कितना उन कंसेप्ट को कैच कर पा रहे हैं। ये अपने पास क्वेश्चन रहा और सेवनटीन सत्रह मिनट बारह सेकेंड पर ये कुछ एरर है। अब ये क्वेश्चन कहाँ से लिया गया है, देखो रिलेशन एंड फंक्शन से पिक किया गया है, MCQ से उठाया गया, तो मैं सीधे ये क्वेश्चन ही पूरा पिक कर लेता हूँ। ये क्वेश्चन नंबर टेन था रिलेशन एंड फंक्शन का, आप चाहें तो रिलेशन एंड फंक्शन MCQ में जा करके वहाँ पर ये वीडियो देख सकते हैं।
मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ और इसे किस तरह से रिलेशन एंड फंक्शन के क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं वो भी बताऊंगा। देखो सबसे पहले क्या करना है कि ये जो यहाँ पर आपको सेट दिया गया है, इस सेट में सारे एलिमेंट्स को डिफाइन करो। यहाँ पर one two three four, row wise और कॉलम वाइज, ये हर बार यही काम करना है। अब इसके बाद जो ऑपरेशन यहाँ दिया गया है, जो रिलेशन एक्चुअली दिया गया, वो रिलेशन को हम लोग स्टार से रिप्रेजेंट कर देंगे। तो वन कॉमा टू, ध्यान देंगे क्या कहा, one comma two, one comma two का मतलब वन ये और टू ये, यानी रो और कॉलम। तो वन टू का मतलब ये वाला। फिर देखो नेक्स्ट, इसी में बोला है two comma two, two comma two ठीक नीचे आ जाएगा। फिर इसी में बोल रहा है one comma one, one comma one यहाँ आ जाएगा। फिर बोल रहा है four comma four, four comma four इस ब्लॉक में आ जाएगा। फिर बोल रहा है one comma three, one comma three इस ब्लॉक में आ जाएगा। फिर बोल रहा है three comma three, three comma three इस ब्लॉक में आ जाएगा। फिर बोल रहा है three comma two, three comma two इस ब्लॉक में आ जाएगा। स्टार्स उस बात को रिप्रेजेंट करेंगे जो रिलेशन में हमको दिया गया है। इसके बाद हम लोग यूज़ करते हैं हैशटैग। तो हैशटैग का यूज़ हम लोग इसलिए करेंगे जो चीज़ मतलब हमें नीड है, जिस चीज़ की नीड है उसके लिए हम लोग हैशटैग का यूज़ करेंगे। तो हमने क्या किया रिफ्लेक्सिव के लिए, किसके लिए, रिफ्लेक्सिव के लिए। याद रखेंगे रिफ्लेक्सिव के लिए ये प्रिंसिपल डायगोनल हमेशा फुल होना चाहिए, ये प्रिंसिपल डायगोनल फिल होना चाहिए, पूरा फुलफिल होना चाहिए। और अगर प्रिंसिपल डायगोनल कंप्लीट है तो ये रिप्रेजेंट करता है किसको, ये रिप्रेजेंट करता है रिफ्लेक्सिव रिलेशन को। कभी गलत नहीं होगा, कभी भी गलत नहीं होगा। हालांकि आपने सीखा होगा कि जितने एलिमेंट्स हैं उनकी उन्हीं के साथ में अगर मैपिंग जा रही है तो वो भी किसको रिप्रेजेंट करता है, रिफ्लेक्सिव को रिप्रेजेंट करता है। फिलहाल इस मेथड से जब हम लोग डिस्कस करते हैं, matrix के थ्रू मैंने डिफाइन किया हुआ है, तो इसमें क्या होता है कि प्रिंसिपल डायगोनल हमेशा फेल होना चाहिए, अगर है तो रिफ्लेक्सिव है। अब देखो रिफ्लेक्सिव की अगर हम बात करते हैं तो रिफ्लेक्सिव हमको दो ऑप्शन में, दो देखो ऑप्शन सी तो गलत हो जाएगा क्योंकि सी में बोल रहा है नॉट रिफ्लेक्सिव, जबकि ये रिफ्लेक्सिव है। बाकी तीन ऑप्शन में रिफ्लेक्सिव आ रहा है, जो इक्विवेलेंस होता है वो भी रिफ्लेक्सिव होता है और ऑलरेडी ये भी में ऑलरेडी गिवन है। अब देखो इसी का सेकंड पार्ट देखते हैं। सिमेट्रिक का मतलब होता है कि जैसा प्रिंसिपल डायगोनल का एबव हो उसी पैटर्न पर प्रिंसिपल डायगोनल का बिलो हो। मतलब जैसे कि यहाँ पर स्टार तो यहाँ पर इसका एक इमेज बनना चाहिए। मतलब अगर हम फ्लिप करें, इसको फोल्ड कर दें इस प्रिंसिपल डायगोनल से, तो एलिमेंट्स ओवरलैप करने चाहिए, तो टू इस टू पर आएगा, तो इसका मतलब स्टार यहाँ हैशटैग पर आना चाहिए। अब देखो यहाँ हैशटैग मतलब स्टार होना चाहिए जबकि है नहीं, तो नहीं है, इसका मतलब ये नॉट सिमेट्रिक। अब नॉट सिमेट्रिक का केस यहाँ पर देखो दिया गया है, नॉट सिमेट्रिक सेम प्रोसेस, अगर यहाँ वन कॉमा थ्री है तो यहाँ थ्री कॉमा वन होना चाहिए। हैशटैग समझ गए ना, जो अपनी तरफ से इन्वॉल्व कराते हैं वेरिफिकेशन के लिए उसके उसको हम हैशटैग से रिप्रेजेंट करते हैं, अदरवाइज सब जगह क्या चलता रहेगा, स्टार ही चलता रहेगा। अब हमारे पास अगर हम देखें तो ये नॉट सिमेट्रिक का केस जा रहा है। ट्रांजिटिव की हम लोग चर्चा कर लेते हैं और ट्रांजिटिव मुझे लगता है कि शायद ये है, ट्रांजिटिव में तो ट्रांजिटिव होगा। अब देखो नॉट सिमेट्रिक है तो नॉट सिमेट्रिक का केस ऑप्शन डी कैंसिल हो जाएगा क्योंकि इक्विवेलेंस के लिए इसको रिफ्लेक्सिव भी होना पड़ेगा, सिमेट्रिक भी होना पड़ेगा और ट्रांजिटिव भी होना पड़ेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव, इक्विवेलेंस तो होने से रहा क्योंकि नॉट रिफ्लेक्सिव है तो नॉट रिफ्लेक्सिव इक्विवेलेंस की कंडीशन को होल्ड ही नहीं कर पाएगा। सी और डी डायरेक्टली कैंसिल हो गए। यहाँ क्वेश्चन में गिवन किया गया कि सिमेट्रिक होगा, जबकि अभी अभी लोगों ने टेबल से वेरीफाई कर लिया कि सिमेट्रिक नहीं है, तो in which option is correct, option B is correct. ठीक है, इस मेथड को अच्छी तरीके से समझने का प्रयास करेंगे और इससे चीज़ें बहुत आसान हो जाएंगी। आप N C E R T text book के क्वेश्चंस देखेंगे या आपको रिलेशन मेंटेन करना होगा, वो बोलेगा कि किस तरीके का रिलेशन बनाओ जो रिफ्लेक्सिव हो, सिमेट्रिक हो लेकिन ट्रांजिटिव नहीं हो, आप इजीली यहाँ से बना सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और ये अपने पास जो क्वेश्चन रहा ये डिटर्मिनेंट का क्वेश्चन रहा। मैं अभी आपको बता रहा था कि मैं काफ़ी बार क्या होता है कि खुद से एरर करता हूँ ताकि मुझे पता चल पाए कि स्टूडेंट्स कितना सीख पा रहे हैं कितना नहीं सीख पा रहे हैं। लेकिन यहाँ पर आ, ये मैंने एरर किया नहीं था, आ, ये ब्लंडर मुझसे हो गया, तो इसको सुधार करने की ज़रूरत है। और ये अनएक्सपेक्टेड एरर किस तरीके से मुझसे क्रिएट हो गया I don't know about it, लेकिन थैंक्स टू सिप्रा जिन्होंने करेक्शन किया इसमें, और वापस से हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। एरिया ऑफ ट्रायंगल हमको गिवन किया गया है, एरिया ऑफ ट्रायंगल हमको गिवन किया गया है और जो कि है 35। एक एरिया ऑफ ट्रायंगल हम जानते हैं with the help of the determinant process, जिसमें कि x one y one one, then x two y two one, x three y three one equals to thirty five. ये क्या है एक्स वन, ये क्या है वाई वन, ये क्या है एक्स टू वाई टू और ये क्या है एक्स थ्री वाई थ्री। सारी वैल्यूज़ को पुट करते हैं। यहाँ से याद रखेंगे एरिया हमेशा पॉजिटिव होता है, इसलिए यहाँ पर एक और वर्टिकल लाइन यूज़ होगी जो कि असल में मॉडुलस है। तो याद रखेंगे ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है डिटर्मिनेंट को, जबकि ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है मॉडुलस को। फिर से ज़रा थोड़ा सा अटेंशन यहाँ पर पे करेंगे। अगर मैं बोलूँ मॉड ऑफ एक्स इक्वल 3 है तो x क्या क्या हो सकता है, एक्स थ्री भी हो सकता है, एक्स माइनस थ्री भी हो सकता है। चाहे 3 रखें चाहे माइनस थ्री रखें, आउटपुट हमेशा आपको क्या मिलेगा, 3 मिलेगा। एक कंक्लूजन पर हम पहुंच जाते हैं कि अगर मॉडुलस हटता है तो आर एच एस में हमेशा आपको प्लस माइनस देखने को मिलता है। अब हम क्या कर रहे हैं, इस मॉडुलस को रिमूव करा रहे हैं। जैसे मॉडुलस को रिमूव कराएंगे तो आर एच एस में हमें क्या देखने को मिलेगा, प्लस माइनस। क्या देखने को मिलेगा, प्लस माइनस। हालांकि जब मैंने ये क्लास में पढ़ाया था तो मुझे अच्छी तरीके से याद है, मैंने इस चीज़ को एक्सप्लेन भी किया हुआ था।
लेकिन ये किस तरह से ये ब्लंडर हो गया मुझे खुद भी नहीं समझ आ रहा, तो इसीलिए मैं बता रहा हूँ ताकि आप लोग एग्ज़ाम हॉल में इस तरह का एरर नहीं करें। और ये बहुत फेमस क्वेश्चन है। यहाँ से टू से मल्टीप्लाई करा दिया, देन सेवेंटी मिल जाता है। एक्स वन वाई वन के भाई अब वैल्यूज पुट कर रहे हैं, two minus six one five four one, after then K four one, thirty five two जा मिल जाता है seventy, then plus minus seventy. Determinant को एक्सपेंड कर देते हैं टू, फिर यहाँ से मिलता है four one four one, minus minus plus six हो जाता है, यहाँ से फाइव के वन वन, फिर यहाँ से प्लस का वन मिल जाता है, यहाँ से देखने को मिलता है five four K four equal plus minus seventy. यहाँ से आप जानते हैं फोर माइनस फोर ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो से जो टकराएगा ज़ीरो में बदल जाएगा। यहाँ से मिल जाता है फाइव माइनस के, यहाँ से मिल जाता है फाइव फोर जा twenty minus four K equal plus minus seventy. थोड़ा और बेहतर तरह से सिक्स फाइव जा थर्टी माइनस सिक्स के प्लस ट्वेंटी माइनस, यहाँ से देखने को मिलता है फोर के इक्वल प्लस माइनस सेवेंटी। इन दोनों को ऐड करा देते हैं तो यहाँ से हमको देखने को मिलता है fifty minus ten K equal plus minus seventy. यहाँ से हमने क्या किया, दो केसेस फॉर्म किए। केस वन, केस वन क्या जाता है, टेकिंग पॉजिटिव साइन, और अगर ये बात सही है कि पॉजिटिव साइन ले रहे हैं देन टेन के इक्वल सेवेंटी। सिंप्लीफाई किया देन प्लस का twenty and finally we get the K equals to minus two. K की वैल्यू क्या मिल जाती है, माइनस टू। जबकि यहाँ से अगर हम केस सेकंड को डिस्कस करें तो केस सेकंड हमको क्या देखने को मिलता है, समझदार हैं आप लोग, टेकिंग निगेटिव साइन, और जैसे ही हमने निगेटिव साइन को पिक किया हमें क्या देखने को मिलता है, फिफ्टी माइनस टेन के इक्वल माइनस सेवेंटी। फिफ्टी को ट्रांसफर कर देते हैं, then ten K equals to minus one hundred twenty, then K minus से ये माइनस कैंसिल हो जाता है, then K equal plus twelve, then K equals to plus twelve, K equals to minus two, then option D is correct. इस क्वेश्चन को जब मैंने सॉल्व करा था तो मैं एक्चुअली प्लस माइनस लेना भूल गया था। हालांकि जब मैंने क्लास में इसको सॉल्व करा तो डेफिनेटली ये बात आपको बताई होगी, एरिया इज ऑलवेज पॉजिटिव, इसलिए एरिया के केसेस में कभी भी अगर आपको एरिया गिवन हो तो आपको सिंपली क्या करना है, मॉडुलस को हटाना है और प्लस माइनस साइन लगाना है। शायद इस टाइप का आ, अगर कुछ और भी इस टाइप के क्वेश्चंस में कुछ इस तरीके का एरर हुआ हो तो आप उसे करेक्ट करेंगे।
और लगातार पढ़ते रहेंगे, चीज़ों को ईजिली कैच करते रहेंगे। कहीं कोई दिक्कत होती है then feel free to inform to me. मैं, मेरी कोशिश होती है कि मैं आपको मतलब आपके डाउट्स क्लियर कर पाऊँ और जो भी बेहतर हो वो आपके लिए कर पाऊँ। Thanks for watching and as always may God bless you all.